सिर्फ प्रदानमंत्री से सवाल पूछने का या मुख्यमंत्री से सवाल पूछने की बात नहीं है दो जिल्ले में मैं भी DM रह चुका हूँ, collector रह चुका हूँ एक नागरिक सरकारी ओफिस में, दफ्तर में हाद जोड के ही आता है हाद से नहीं आता है हाद से सवाल पूछने के लिए एक सरकारी दफ्तर में नहीं जाता है क्यों? अपना हाद नहीं समझता है ये देश नागरिकों का देश है किसी का राजा का देश नहीं है जो अगर पुलिस खड़े हैं, इनकी लाथी भी आपके टाक्से आये हुए जिससे आपको शायद मार पड़ती होगी वो भी आपकी टाक्से आये होगी पर मान लीजे आप इदर से चल रहे हैं नहीं, उनको कुछ वो नहीं कह रहा हूँ है पुलिस को कुछ गलत नहीं कह रहा हूँ एक सिस्टम जो है उसकी बाद कह रहा हूँ अगर वो लाठी उटाते होगे हट यहां से तो आप जल्दी साइड हो जाएंगे और मान लीजे रात को आठ बजे है घर जाओ यहां से तो तुरंट बोलेंगे मारी है मत हम चले जाएंगे क्योंकि आप प्रजा है नागरिक होते तो पोछतें कि बाई मार क्यों रह था तुमको किसने अधिगार दिया मरे उपर मारने का मेरा ही देश में मुझे सेवा करने के लिए ज़ो निवर्ति हुए आप हमें मार कैसे सकतें यह पूछते नागरिक होतें पर हम वह नहीं पूछते तो उसके मारिए मत चले जाएंगे आप और मार के हो रहा है जब आपने आपको नागरिक नहीं मैसुस करते तो सरकार से जिम्मधारी मत एक्सपेट करेंगे उसके उमीद मत रखिए जब खुद से नागरिक होने का उमीद नहीं है आपको तो सरकार से जिम्मधार होने का उमी कि यहां से कई सारे लोग बाहर जाते हैं वह क्योंकि करने का कई सारे लोग निकलते हैं यहां से उन्होंने दिखा है कि बिना घूश का हमें ड्राइविंग लैसेंस मिलता है नहीं हेवी मोटर का जो है ड्राइविंग लैसेंस मिलता है नहीं यहां पर और हम दूसरी स्टेट से दूसरी जिल्लों से जाके वो ड्राइविंग लैसेंस बनाके यहां से कई और जाके नौगरी डूडते हैं और वो चाह रहे थे कि मैं इस मुद्धे को इस मन से बोलू भाई सिवान मेरा है कि आपका है अगर आपको यहां पर दिक्कत है आप सवाल पूछेंगे कि आप उम्मीद रखेगा कोई और आके वो सवाल उठाएंगे पहले यह अपना है यह सोचना जरूरी है यह समझना जरूरी है यह मेरा है यह देश मेरा है यह प्रदेश मेरा है यह जिल्ला मेरा है यह गाव मेरा है और अगर यहां कुछ ठीक नहीं है उसको टीक करने का जिम्मेदारी भी में कोई और आके नहीं कर सकता है उसके जगा पे हम अपने आपको प्रजाही क्योंकि आसान है प्रजा बनना नागरिक बनना बहुत मुश्किल है चीज़ों को समझना होगा सवाल उठाना होगा फिर लड़ना पड़ेगा हो सकता है शड़क पे उतरना पड़े मुश्किल है नागरिक बनना बहुत मुश्किल काम है प्रजाग बनना तो बहुत आसान है मिल गया तो मिल गया नहीं मिला तो नहीं मिला चार बार दाली दे दिया खुझ खोश लिया अरे सारे चोर है, सारे वैसे ये खतब बहुत आसान काम है और आदमी हमेशे आसान रस्ता चुनता है सही और गलत रस्ता नहीं चुनता है ये सोचता भी नहीं कि सही क्या है गलत क्या है आदमी सोचता है आसान क्या है और आसान क्या है उसको चुन लेता है पर इसके साथ-साथ एक और चीज़ हुआ है आज जैसे एक छोटा से एक्जामपल बताऊंगा डान कहन करके एक रिसर्चर है सोशल साइंटिस्ट है एक ऐसे नाम मान लीजे उन्होंने एक चीज़ स्टडी करके बताया है कि जब हमारी पैचान हमारी आइडेंटिटी को हमें लगता है कि कुछ खतरा है चाहे वो आइडेंटिटी हो सकता है हिंदू होने का हो, मुसलमान हाने को हो कोई जात का हो, कोई प्रदेश का हो कोई भी तरीके का हो उस पैचान पे जब कोई सवाल हमें लगता है कि उसको खत्रा है तब हमारे सोचने की शमता जो है वो कम हो जाता अगर आज सवाल होना चाहिए ताकि पेट्रोल की दाम क्यों इतने बड़े हैं पर वो नहीं होता क्यों भाई जब हिंदू खत्रे में हैं तो क्या पचाध रुपह ज़ादा हमें दे सकते और पेट्रोल के लिए पहता है व यह वह इसलिए नहीं है यह दिमाग में आजाता है कि पैचान हमारे उसनिक्तव खत्रे में हैं तो थोड़ा वột नु wrapped क्रानस तो तो सह रहागे न चाहे पेट्रोल का हो, चाहे डीसल का हो, कोई बात नहीं, तो लाटी भी माखलोग चलेगा, धर में बचना चाहिए, अब वो खत्रे नहीं हो जाना इंपोर्टेंट है, और यह एक्स्टाब्लिश्ट है, कि जब हमें ऐसे लगता है, हमारी कोई आइंडिटिक खत्रे में है, ह हमारे सोचने का शमता उन नीचे हो जाता है.